नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल पर। और साथियों, जैसा कि हम पहले डिस्कस कर रहे थे कि किन्हें पाँच नंबर का क्लेम मिलेगा या सिर्फ हमें सिर्फ क्लेम छोड़ने का ही ऑप्शन मिलने वाला है, तो इसी के ऊपर चर्चा करेंगे। जैसे कि कल जो दैनिक सवेरा के पत्रकार है और उन्होंने भोपाल सिंह खत्री का इंटरव्यू लिया है, तो उन्होंने यही वहाँ प्रश्न हमारा रखा था कि कौन-कौन व्यक्ति हैं या कौन से उम्मीदवार हैं जो पाँच नंबर क्लेम कर सकते हैं। तो भोपाल सिंह खत्री ने यहाँ क्लियर किया है कि जिसके, जिस भी व्यक्ति ने या उम्मीदवार ने पाँच सरकारी न नौकरी न होने के पाँच अंक क्लेम किए हैं, मगर गलती से एक अस्सी जो इनकम है उसमें ऑप्शन में यस हो गया है, तो उसी को सिर्फ दस्तावेज के समय नंबर मिल सकते हैं। यानी कि जिसने ये ऑप्शन भरा है कि मेरे घर में नौकरी नहीं है लेकिन गलती से इनकम है वो एक अस्सी से ज़्यादा लिखी गई है, तो उस व्यक्ति के वहाँ मार्क्स वो क्लेम कर सकता है, लेकिन उसे ये प्रूफ करना होगा या इस बात के प्रूफ दिखाने होंगे कि उसकी इनकम है वो एक लाख अस्सी से कम है। इसके अलावा उन्होंने ये भी बताया है कि अगर बाद में किसी व्यक्ति ने फैमिली आईडी में इनकम चेंज कराई है तो उनका मान्य इसमें नहीं होगा। इसके अलावा उसके घर में सरकारी नौकरी भी नहीं होनी चाहिए। यानी कि दो जो ऑप्शन लिखे हुए थे कि हमारे घर में सरकारी नौकरी नहीं होनी चाहिए और इनकम है फैमिली आईडी में वो भी एक अस्सी से कम होनी चाहिए। इसके अलावा अलग भी प्रूफ लगेंगे। इसके अलावा उन्होंने ये बताया है कि कोई भी व्यक्ति नया क्लेम नहीं कर सकता है, सिर्फ जो पहले जिनके क्लेम है, जिनका क्लेम चल रहा है, उसी क्लेम को अगर उसके अंदर किसी व्यक्ति ने यस या नो की गलती की है तो उन्हें प्रूव करने के लिए मौका दिया जाएगा। इसके अलावा उन्होंने स्पष्ट किया है कि अगर किसी भी स्थायी तौर पर सरकारी नौकरी लग गई हो तो उसे दस्तावेज जांच के समय अंक छोड़ने होंगे, भले ही उसकी अस्थायी नौकरी लग गई हो। उन्हें स्पष्ट किया है कि अगर किसी की स्थायी नौकरी पर सरकारी नौकरी लगी है तो उसे दस्तावेज के समय अंक छोड़ने होंगे। इसके अलावा उन्होंने बताया है कि अगर किसी व्यक्ति गवर्नमेंट सर्विस में है और उसने गलती से क्लेम किया है तो उसे अंक जो पाँच नंबर है वो छोड़ने का मौका है वो डीवी के समय मिलेगा। अगर नहीं छोड़ेंगे तो बाद में सीईडी रिपोर्ट के बाद उसके खिलाफ आपराधिक कार्रवाई होगी। यानी कि कोई व्यक्ति अगर ये नंबर नहीं छोड़ता है तो सीआईडी डिपार्टमेंट है वो उसकी जांच करेगा और जांच में अगर वो गलत पाया जाता है तो उसका कार्यचर है यानी कि उसकी सदस्यता है वो रद्द कर दी जाएगी और दो या तीन साल के लिए वो एचएससी की भर्ती से साथियों बाहर हो जाएगा। तो साथियों, आज के लिए छोटी सी न्यूज़ यही थी और जल्द ही हमें आज डीवी की लिस्ट देखने को मिलेंगी।